नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके CP Smart Classes में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बारे में ये वीडियो है। उत्तर प्रदेश की सारी जानकारी आपको दी जाएगी इस वीडियो में। उत्तर प्रदेश के बारे में जो उत्तर प्रदेश परीक्षाएँ आयोजित करवाता है, प्रदेश में जो परीक्षाएँ, प्रादेशिक परीक्षाएँ होती हैं, उन सभी में उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत कुछ पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश की अभी तीन परीक्षाएँ बिल्कुल आपके बिल्कुल एक के बाद एक लाइन्स लगी हुई है। सबसे पहले VDO का एग्जाम है। VDO exam जो है कल से शुरू हो रहा है, कल और परसों दो दिन लगातार VDO का एग्जाम होगा, चार शिफ्ट में होगा। इसके बाद उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती की परीक्षा है। इसके बाद आपकी पुलिस की परीक्षा है, पुलिस के बाद मंडी निरीक्षक की परीक्षा है। तो इन सभी परीक्षाओं में उत्तर प्रदेश से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। सबसे ज़्यादा जरूरी इसके लिए VDO का एग्जाम है। VDO के एग्जाम में पिछली बार तीन तीस प्रश्नों का पेपर था जीके का, उसमें से आठ प्रश्न VDO के एग्जाम में उत्तर प्रदेश से पूछे गए थे। इस बार पचास प्रश्न आएंगे जीके से, तो पचास प्रश्न में कम से कम उत्तर प्रदेश से जो है आपके बारह या तेरह प्रश्न आएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपके कम से कम ये जो बारह तेरह प्रश्न उत्तर प्रदेश से आएंगे, कम से कम इसमें से दस प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो अपने दस नंबर आपको पक्का करना है तो पूरे वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने इसको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लीजिएगा, जिससे उनकी भी उनको भी जानकारी मिल सके। दोस्तों, CP Smart Classes पे इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहते हैं और अगर आप फर्स्ट टाइम हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश की पूरी जानकारी, उत्तर प्रदेश का भूगोल, उत्तर प्रदेश का इतिहास, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना, उत्तर प्रदेश से रिलेटेड पार्क, जनजातियां, राजकीय प्रतीक, प्रसिद्ध जिला, उद्योग, खनिज और परीक्षा उपयोगी अन्य तथ्य, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, पूरा वीडियो आपको देखना होगा दोस्तों। और वीडियो का जो पीडीएफ फाइल है ये भी हम आपको देंगे, लिंक इसका हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आपको वहाँ पे वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। सबसे पहले उत्तर प्रदेश के भूगोल के बारे में देखते हैं। उत्तर प्रदेश का भूगोल देखिए, उत्तर प्रदेश ये है आपका उत्तर प्रदेश, और इसकी जो ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट। अब देखिए पूरब में कौन कौन से राज्य हैं उत्तर प्रदेश के, तो बिहार है, झारखंड है, और ये पूरब और साउथ पूर्व साउथ के बीच में जो आता है यहाँ पे आपका छत्तीसगढ़ आ जाता है। फिर आता है आपका साउथ में आता है मध्य प्रदेश, वेस्ट में क्या आता है राजस्थान आता है, राजस्थान के बाद हरियाणा आता है, उत्तराखंड आता है, हिमाचल प्रदेश आता है। तो बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल हो गया और उत्तराखंड हो गया। इसके बाद एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली भी उत्तर प्रदेश के बॉर्डर से उसकी सीमा टच करती है। और नेपाल एक दूसरा देश है जिसकी सीमा भी उत्तर प्रदेश से टच करती है। नेपाल की, नेपाल का बॉर्डर यहाँ पे आता है, तो उत्तर प्रदेश नेपाल के बॉर्डर से टच करता है। ये तो हो गया उत्तर प्रदेश के भूगोल के बारे में मैंने आपको बताया, क्योंकि प्रश्न आपसे सीधे सीधे एग्जाम में आता है कि उत्तर प्रदेश कितने राज्यों की सीमाओं से टच करता है, उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों की सीमाओं से टच करती है। तो आप देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात राज्य हो गए और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली प्लस वन, टोटल आठ राज्यों से उत्तर प्रदेश की सीमा टच करती है। तो इसके साथ साथ ही जो है एक इस तरह का प्रश्न आता है और आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में कुल जिलों की संख्या कितनी है? तो ये पचहत्तर जिलों की संख्या उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, आप सबको मालूम है। उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा जिला खीरी लखीमपुर है। खीरी लखीमपुर कौन है? ये है, ये जो खीरी लखीमपुर जिला है, ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। राजधानी लखनऊ बिल्कुल बीच सेंटर में पड़ती है। जिला भदोही, संत रविदास नगर सबसे छोटा जिला है उत्तर प्रदेश का। ये भदोही जिला जो है सबसे छोटा जिला है उत्तर प्रदेश का। इस तरह के प्रश्न आते हैं, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है, इस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि सबसे बड़ा राज्य उत्तर सबसे बड़े राज्यों की लिस्ट में उत्तर प्रदेश का नंबर भारत में किस स्थान पर आता है, तो चौथे स्थान पर आता है। ये सबसे बड़े राज्य दिए गए हैं यहाँ पे। और उत्तर प्रदेश जलवायु कैसी होती है, उसमें कटिबंधीय मानसूनी जलवायु होती है। और उत्तर प्रदेश में औसत तापमान कितना रहता है? जनवरी में तीन से चार डिग्री सेल्सियस रहता है, मई जून में तैंतालीस से पैंतालीस डिग्री सेल्सियस रहता है। पूर्व में वर्षा ज़्यादा होती है, उत्तर पश्चिम की तरफ धीरे धीरे कम होती जाती है। पूरब में वर्षा उत्तर प्रदेश में ज़्यादा होती है। पूरब कहाँ पे है? ये ये जो पोर्शन है पूरब, पूर्वोत्तर में, पूर्वोत्तर राज्य जिसको बोलते हैं, जहाँ पे ये गोरखपुर ये साइड का एरिया जो आता है, यहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती है और पश्चिम की साइड में वर्षा कम होती है। गंगा, यमुना, गोमती, घाघरा, शारदा, राप्ती आदि उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ हैं। आगे आते हैं। हिंदू धर्म के देवता श्री राम और श्री कृष्ण की जन्मस्थली अयोध्या और मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। वैदिक सभ्यता की जन्मस्थली उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन और नाम परिवर्तन अठारह में आगरा प्रेसिडेंसी इसको बोला जाता था। 1836 में उत्तरी पश्चिमी प्रांत, अठारह सौ अट्ठावन में अवध, 1902 में आगरा और अवध की संयुक्त का संयुक्त प्रांत हो गया ये 1902 में। 1921 में ब्रिटिश भारत का संयुक्त प्रांत। चौबीस जनवरी 2000 चौबीस जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश इसका नाम पड़ा और 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का निर्माण हो गया। इसमें से उत्तर प्रदेश में उत्तराखंड कट गया। यह प्रश्न अक्सर एग्जाम में आया जाता, पूछा जाता है कि उत्तराखंड का निर्माण कब हुआ। 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का निर्माण हुआ। आगे देखते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय प्रतीक जो है इसके बारे में पूछे जाते हैं प्रश्न। तो राजकीय पशु बारहसिंघा होता है, ये होता है बारहसिंघा, आप देख लीजिए। राजकीय पक्षी सारस होता है, सारस ये हो गया। राजकीय पुष्प प्लास होता है, ये प्लास इसको बोलते हैं। और राजकीय वृक्ष अशोक का वृक्ष ये हो गया। ये उत्तर प्रदेश के राजकीय प्रतीक हो गए। इनके बारे में अक्सर प्रश्न एग्जाम में आते रहते हैं। सबसे ज्यादा प्रश्न इसमें जो आता है वो आता है राजकीय पुष्प क्या है, वो है प्लास।
आगे आते हैं उत्तर प्रदेश के राजकीय प्रतीक। राजकीय पशु बारह सिंगा हो गया, राजकीय पक्षी सारस हो गया, पलास हो गया, अशोक का पेड़, ये सब बता ही चुका हूँ आपको। राजकीय मुहर क्या हो गया? गेहूँ और रोहू और धनुष, सॉरी रोहू और धनुष जो है इसकी राजकीय मोहर हो गया। रोहू और धनुष, धनुष ये हो गई, ये धनुष बनी हुई है। रोहू मछली को बोलते हैं, रोहू मछली, दो मछलियाँ और उसके बीच में धनुष, ये इसका राजकीय मोहर पे होता है। राजकीय खेल क्या है? हॉकी है। राजकीय नृत्य क्या है? कत्थक, ये कत्थक नृत्य जो है इसका राजकीय नृत्य है। उत्तर प्रदेश की राज्य व्यवस्था कैसी है? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, राज्यपाल राम नाईक हैं। विधानसभा की सीटें 403 प्लस एक है, 403 निर्वाचित होते हैं और एक मनोनीत होते हैं। विधान परिषद में सौ सीटें हैं यहाँ पे। उच्च न्यायालय इलाहाबाद में है और इसके खंडपीठ जो है वो लखनऊ में है। लोकसभा की 80 सीटें हैं, राज्यसभा की 31 सीटें हैं। उत्तर प्रदेश की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या कितनी थी? उन्नीस दशमलव अट्ठानवे करोड़। और वृद्धि कितनी हुई? बीस दशमलव दो तीन परसेंट टोटल। लिंगानुपात 912, बाल लिंगानुपात 902, जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस, साक्षरता sixty seven point seven eight, पुरुष साक्षरता seventy seven point two eight, महिला साक्षरता fifty seven point one eight, शहरी जनसंख्या seventy seven point seven three, ग्रामीण जनसंख्या twenty two point two seven. ये उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के आंकड़े हैं। इसके बाद जनगणना में और भी क्वेश्चंस आते हैं। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला पूछा जाता है अक्सर इलाहाबाद, उनसठ लाख इसकी जनसंख्या है। सबसे कम जनसंख्या वाला जिला पूछा जाता है तो महोबा है, आठ दशमलव सात पाँच लाख है इसका। सबसे ज़्यादा साक्षर जिला पूछा जाता है तो गौतम बुद्ध नगर है, अस्सी दशमलव अस्सी दशमलव बारह percent, one eighty point one two percent. सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि बहराइच में हुई थी, forty six point four eight. और इसके साथ साथ सबसे कम साक्षर जिला श्रावस्ती है और सबसे कम जनसंख्या वाला, जनसंख्या वृद्धि वाला जिला भी श्रावस्ती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सकल घरेलू उत्पाद अर्थव्यवस्था के बारे में बात की जा रही है अभी आपसे। सकल घरेलू उत्पाद में उत्तर प्रदेश की रैंक फोर है। रैंक फोर कहाँ पर? भारत में रैंक फोर है। और वृद्धि दर आठ परसेंट है। जीडीपी कृषि में ट्वेंटी फाइव परसेंट है, उद्योग में चौबीस परसेंट है, सेवा में इक्यावन परसेंट है। ये सब आपसे नहीं पूछा जाएगा जीडीपी में, इतना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे दिया गया है। प्रति व्यक्ति आय बारह सौ डॉलर है। मानव विकास सूचकांक जो है पच्चीस है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
उत्तर प्रदेश की कृषि सर्वाधिक अन्न का उत्पादन करता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या का लगभग 65 परसेंट कृषि में लगा हुआ है। प्रदेश में गेहूँ, धान, दालें, आलू और तिलहन की प्रमुख फ़सलें उगाई जाती है। उत्तर प्रदेश गेहूँ, गन्ना, आलू, आम के उत्पादन में प्रथम स्थान है। आप ध्यान रखिएगा, गेहूँ, गन्ना, आलू और आम के उत्पादन में प्रथम स्थान है उत्तर प्रदेश का। चावल और सब्ज़ी के उत्पादन में उत्तर प्रदेश बंगाल के बाद द्वितीय स्थान है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश के स्मारक के बारे में आपको बता दें, ताजमहल आगरा में है, बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी में है। ये बुलंद दरवाज़ा की पिक्चर है ये। अकबर का मकबरा जो है आगरा में है, ये अकबर का मकबरा है। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में है, आसफ़ुद्दौला ने बनवाया था इसको। बड़ा इमामबाड़ा यह लखनऊ में है, आसफ़ुद्दौला ने इसको बनवाया था। झांसी का किला राजा वीर सिंह देव ने बनवाया था झांसी का किला, ये झांसी में है। उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय पार्क, राष्ट्रीय पार्क दुधवा है, 1977 में सबसे प्राचीन राष्ट्रीय पार्क है। यूनेस्को स्मारक कौन कौन से? आगरा का किला है 1983, फतेहपुर सीकरी 1986, ताजमहल 1983। उत्तर प्रदेश की जनजातियों के बारे में आपको बताते हैं। प्रमुख जनजाति जो उत्तर प्रदेश में है, चेरो, बुक्सा, थारू, राजी और जौनसरी, ये जनजातियाँ प्रसिद्ध हैं। सबसे बड़ी जनजाति थारू है। थारू गोरखपुर, महाराजगंज और लखीमपुर खीरी में पाई जाती है। पूर्व पूर्वांचल इसको बोलते हैं। गोरखपुर से लेकर शुरू होता है, महाराजगंज भी और गोरखपुर महाराजगंज पास पास है, लखीमपुर खीरी ये सब नेपाल के बॉर्डर वाले जिले हैं। सबसे छोटी जनजाति बनरावत है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है, जनजातियों की सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है सोनभद्र में पाई जाती है। एसटी कैंडिडेट सबसे ज़्यादा सोनभद्र में पाए जाते हैं और इसके साथ साथ सबसे कम जनसंख्या बागपत में मिलती है। अब बात करते हैं प्रसिद्ध जिलों की। लकड़ी के खिलौने कहाँ बनते हैं? वाराणसी और मेरठ में बनते हैं। पीतल की मूर्ति के लिए मथुरा फेमस है। दिया सलाई के लिए बरेली, रबड़ गाजियाबाद में, ताला अलीगढ़ में, चमड़ा कानपुर में, कागज़ सहारनपुर में, IT city Noida, खेल का सामान मेरठ, फिरोजाबाद में कांच उद्योग बंद होता है यहाँ पे। प्रमुख खनिज चूना पत्थर जो होता है मिर्जापुर और सोनभद्र में पाया जाता है। डोलोमाइट बांदा मिर्जापुर और सोनभद्र में पाया जाता है। जिप्सम झांसी और हमीरपुर में पाया जाता है। यूरेनियम ललितपुर में पाया जाता है। कोयला सोनभद्र में पाया जाता है। अब अन्य परीक्षा उपयोगी तथ्य जो होते हैं उनके बारे में आपको बता दें। टॉपिक वाइज तो आपको मैंने सब कुछ बता ही दिया है। मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश में हिंदी, उर्दू और भोजपुरी बोली जाती है।
भोजपुरी जो है पूर्वांचल उत्तर प्रदेश जो है वहाँ बोला जाता है। उत्तर प्रदेश में दो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। पहला चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है, दूसरा लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये वाराणसी में है। उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले में रेलवे कोच फैक्ट्री है। मलिहाबाद दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। उत्तर प्रदेश में सिंचाई होती है नलकूपों द्वारा सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद फिर नहरों द्वारा होती है, फिर कुओं द्वारा, फिर तालाबों द्वारा। तो अगर उत्तर प्रदेश में सिंचाई सबसे ज़्यादा किस साधन से होती है तो आप नलकूपों द्वारा बताएंगे उसमें आंसर। फसल क्या है? गन्ना है। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत बिरहा होता है। लोकगीत बिरहा सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध उत्तर प्रदेश का। यमुना एक्सप्रेस वे का निर्माण नोएडा और आगरा के बीच में किया गया। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कहाँ पे है? कौशाम्बी में। ये प्रश्न बहुत ही बार एग्जाम में पूछा गया है, रिकॉर्ड तोड़। आप इसको बिल्कुल ध्यान में रखिए, हो सकता है कल के पेपर में आपके आ जाए। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। यमुना और चंबल की नदी इटावा के पास मिलती हैं। उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री का नाम गोविंद बल्लभ पंत था, ये भी आता है एग्जाम में। तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के बारे में हमने आपको पूरा का पूरा बता दिया और इस वीडियो को दोस्तों आपको पसंद, आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि मुझे उम्मीद है पूरा इस वीडियो में आपको आपको पसंद आया होगा। और अगर 12 क्वेश्चंस वीडियो के एग्जाम में कल आते हैं एग्जाम में, तो आप ये मान के चलिए कि आठ प्रश्न तो आपके इसी वीडियो से मिल जाएंगे। ये 10-12 स्लाइड का मैंने वीडियो जो बनाया हुआ है, इस वीडियो से आपको पूरे के पूरे आठ क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो इसको जल्दी से जल्दी फॉरवर्ड कीजिए अपने दोस्तों के साथ और इसको शेयर कीजिए। अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी मैं एक और वीडियो लेके आऊँगा, वो मैं बायोलॉजी से संबंधित वीडियो लेके आऊँगा और बायोलॉजी का जो वीडियो होगा वो आपके कल के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइंस में के जो क्वेश्चंस आएंगे वो वहाँ से आपको मिलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो के साथ फिर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।